नमस्ते दोस्तों, आज हमने बनाए हैं Suji Ke Golgappe जो बहुत ही झटपट बन जाते हैं और एकदम परफेक्ट बनते हैं। अगर आप मेरे बताए हुए प्रॉपर tips और tricks के साथ बनाएंगे तो आपके golgappe भी उतने ही परफेक्ट बनेंगे और बाज़ार से लाने की कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो चलिए बनाना करते हैं शुरू। सबसे पहले हम पानी बनाते हैं। ये लिए मैंने पाँच से छः हरी मिर्च, एक कप धनिया, वन फोर्थ कप पुदीना, एक अदरक का टुकड़ा, सफ़ेद और काला नमक दोनों इसमें हम डालेंगे। वन टेबलस्पून भुना हुआ ज़ीरा और इसको बना लेंगे मिक्सी में इसका हम पेस्ट। ये देखिए एकदम फाइन पेस्ट बन चुका है। इसमें मैं डालूंगी एक लीटर पानी। अब हम इसमें डालेंगे इमली का पल्प। ये मैंने वन फोर्थ कप इमली का पल्प लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में इसमें डाल रही हूँ दो टेबल स्पून pani puri का masala. इसको मिक्स करेंगे। इसमें हम डाल देंगे एक लेमन। आलू का masala बनाने के लिए मैंने लिए हैं चार से पाँच बॉयल्ड आलू, एक अनियन, थोड़ा सा हरा हरी मिर्च, हरा धनिया, भुना हुआ ज़ीरा, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा चाट masala. ये सब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक डालेंगे और मिक्स करेंगे। दूसरी साइड हम ऑयल चढ़ा देंगे। ये मैंने ऑयल चढ़ा दिया गर्म होने के लिए। चलिए अब झटपट golgappe बनाते हैं। इसके लिए मैंने लिए है 125 ग्राम sooji. sooji हमारे मोटे दाने की होनी चाहिए। अब मैंने 125 ग्राम sooji ली है तो इसमें मैं डालूंगी 25 ग्राम ऑयल, जिसको मैंने अच्छे से गर्म कर रखा है। आप एकदम परफेक्ट मेजरमेंट से बनाएंगे तभी आपके golgappe एकदम परफेक्ट बनेंगे। sooji और ऑयल को आपने अच्छे से मिक्स करना है। ऑयल हमारा भी गर्म है तो आपने इसको धीरे धीरे मिक्स करना है। अगर आपको वैसे ऑयल का पता नहीं चलता तो आप एक चीज़ ये भी देख सकते हैं कि देखिए हमारी मुट्ठी अच्छे से बन चुकी है, तो इसका मतलब हमारा मोयन एकदम परफेक्ट है। इसमें दो tips तो मैं दे चुकी हूँ कि sooji मोटी होनी चाहिए, ऑयल आपका गर्म होना चाहिए और थर्ड टिप ये है कि इसमें पानी आपका गर्म होना चाहिए, ठंडा नहीं होना चाहिए और आपने इसको गीला आटा नीट करना है, जिससे कि sooji हमारी थोड़ी पानी ऑब्जर्व करेगी तो वो ज़्यादा टाइट आटा नहीं होगा। ये देखिए आपने इतना आटा गीला नीट करना है। आपने इसमें अराउंड हमें वन फोर्थ कप वाटर गया है जो हमने 125 एम एल sooji ली है उसमें। अब इसको आप अच्छे से मसल लीजिए जिससे कि sooji हमारी थोड़ी सॉफ्ट भी हो जाए और आटे में हमारी बाइंडिंग अच्छी आ जाए। ये देखिए मेरे को इसको मसलते हुए अराउंड तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब नेक्स्ट टिप आपकी ये है कि आटे को आप जितना अच्छे से मलेंगे उतने ही golgappe आपके क्रंची बनेंगे और उतने ही फूलेंगे। आपने इसको ऐसे पटक पटक के ही आटे को मलना है। ये आपको मिनिमम आठ से दस बार करना है और जितना अच्छे से आप करेंगे यकीन मानिए आपके golgappe उतने ही अच्छे बनेंगे।
ये देखिए मैं इसको बार बार कर रही हूँ। मैंने थोड़ा वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है जिससे कि हमारा टाइम कम लगे। अब ये देखिए मैंने इसको आठ से दस बार कर चुकी हूँ और अब देखिए आटे में हमारा थोड़ा सा लोच आ गया है, नहीं तो suji के आटे में इतना लोच नहीं होता। तो इसका मतलब कि अब ये हमारा एकदम परफेक्टली नीड हो चुका है। आटा अच्छे से नीड हो चुका है, हमें इसे रेस्ट नहीं देना। अब अपने छोटे छोटे पेड़े बनाने हैं और इसके लंबे लंबे जैसे हमारी आई ड्रॉप्स होती है, ये देखिए आपने ऐसे इसके पेड़े बना लेने हैं क्योंकि suji वाले golgappe हमें लंबे मिलते हैं मार्केट में। ये देखिए इसी तरह आपने अपने पेड़े रेडी कर लेने हैं। इसी प्रकार मैं आधे पेड़े रेडी कर लेती हूँ। ये देखिए कुछ की मैंने बॉल बनाई है और बाकी जो आटा बचा हुआ है उसको आपने गीले कपड़े से ढक के रखना है। अब मैंने एक पेड़ा लिया है और इसको आपने लंबा लंबा बेलना है। एक चीज़ ध्यान रखनी है, एकदम इवन होना चाहिए, ना कहीं से मोटा ना कहीं से पतला। ये देखिए एग्जैक्ट एक जैसा होना चाहिए। ये देखिए जो हमने ऑयल चढ़ाया था वो हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। और एक चीज़ आपने ध्यान रखनी है, डालते टाइम आपकी आंच एकदम तेज रहनी चाहिए और ऑयल भी अच्छे से गर्म होना चाहिए। ये देखिए, और स्टार्टिंग में इसको आपने करछी वगैरह कुछ भी नहीं लगानी, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है कि हम इसको दबा दबा के फुलाते हैं। आपने कुछ भी नहीं करना। अगर आपका आटा अच्छे से नीड होगा तो आपका गोलगप्पा बहुत अच्छे से फूलेगा। देखिए सारे हमारे golgappe ऐसे ही फूल के ही निकलेंगे। मेन जो है हमारा ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए और आंच आपकी एकदम तेज होनी चाहिए। इसी प्रकार इसमें हम और भी golgappe डाल देंगे। अब ये देखिए golgappe हमारे सभी अच्छे से फूल चुके हैं। जब ये सब अच्छे से फूल चुके होते हैं तो आपने इसको साइड चेंज कर देनी है और अब चाहो तो आप आंच इसकी धीमी कर सकते हैं जिससे कि और अच्छे से क्रंची हो जाए। ये देखिए सब डांस कर रहे हैं तो जो अच्छे से फूले होगा वही आपका रोटेट हो जाएगा। ये देखिए एकदम परफेक्ट बने हैं जो मार्केट में बनते एक साइड से लाइट ब्राउन और एक साइड से डार्क। अब जो जो golgappe आपके हो चुके होंगे आप उनको अच्छे से झाड़ झाड़ के निकाल लीजिए। ये देखिए अच्छे से इस तरह ही मैंने अपना एक बैच निकाल लिया है। अब मैं इसमें दूसरा बैच और डालूंगी। यहाँ पे भी आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जब आप golgappe निकालेंगे तो वापस ऑयल को अच्छे से गर्म करेंगे, उसके बाद ही हम इसमें golgappe डालेंगे। ये मैंने दूसरा बैच भी इसमें डाल दिया है।
ये देखिए हमारा गोलगप्पा कितना परफेक्ट बना है। बाहर से ऊपर से लाइट और बाहर से नीचे से सॉरी ब्राउन, और देखिए क्रंची भी ये बहुत बना है। ये देखिए।
अब आप Suji Ke Golgappe बहुत ही आसानी से घर में बना सकते हैं, ज़्यादा तामझाम भी नहीं है। तो बनाइए, खाइए अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग।